Good day to all of you. जैसा कि आप सभी पेंट, राइटर और इम्प्रेस के एडवांस भाग के बारे में सीख चुके हैं, अब आप ओपन ऑफ़िस के स्प्रेडशीट के एडवांस भाग के बारे में सीखेंगे। जैसे कि आप सभी ने स्प्रेडशीट के बेसिक भाग को सीख लिया है, क्या आप सभी को वह याद है कि आपने स्प्रेडशीट के बेसिक भाग में क्या-क्या सीखा था? स्प्रेडशीट के बेसिक भाग में आपने फॉर्मेटिंग टूलबार, मेन्यू बार के कुछ ऑप्शन के बारे में सीखा था, जैसे कि file menu, edit menu, view menu, insert menu, format menu, tool menu, data menu और विंडो मेन्यू के विकल्पों के बेसिक भाग के बारे में सीखा था। इसके साथ साथ आपने बहुत से फॉर्मूलों के बारे में भी सीखा था और उनका उपयोग कैसे और क्यों करते हैं यह भी सीखा था। क्या आप सभी को याद है कि आपने स्प्रेडशीट के बेसिक भाग में कौन-कौन से फॉर्मूलाओं के बारे में सीखा था? आपने बेसिक भाग में H lookup, V lookup, sum, concatenate, if, square, power बहुत से फॉर्मूलों को सीखा था। तो आइए अब हम स्प्रेडशीट के बेसिक भाग के कुछ ऑप्शन का रिवीजन करते हैं। फॉर्मेटिंग टूलबार का उपयोग क्यों करते हैं? फॉर्मेटिंग टूलबार के उपयोग से आप अपने स्प्रेडशीट के डॉक्यूमेंट के डेटा की फॉर्मेटिंग कर सकते हैं। इसका मतलब कि आपने जो टाइप किया है उसको अलग-अलग डिजाइन में बदल सकते हैं, जैसे कि टेक्स्ट की राइटिंग को चेंज कर सकते हैं, टेक्स्ट और नंबर के कलर को बदल सकते हैं और सेल टेक्स्ट के बैकग्राउंड को हाईलाइट भी कर सकते हैं। स्प्रेडशीट में आपको एक सेल से दूसरे सेल में जाने, जाना हो तो कैसे जाएंगे? स्प्रेडशीट के एक सेल से दूसरे सेल में जाने के लिए आप अपने कीबोर्ड के एरो की का उपयोग कर सकते हैं और अपने माउस या टचपैड के द्वारा भी आप जा सकते हैं। अब आप सभी अपने कंप्यूटर को ऑन करें और बताए गए किसी भी एक तरीके से स्प्रेडशीट की फाइल को ओपन करें। आज की क्लास में आप सभी स्टैंडर्ड टूलबार के ऑप्शंस के बारे में सीखेंगे कि उनका उपयोग कैसे करना है, जैसे कि new, open, save, hyperlink, sort ascending, sort descending, show, draw function, data source इत्यादि ऑप्शंस के बारे में सीखेंगे और इनके साथ बेसिक क्लास के कुछ फॉर्मूलाओं का अभ्यास भी करेंगे।
क्या आप सभी ने स्प्रेडशीट की फ़ाइल को ओपन कर लिया है? अगर कोई समस्या हो तो वीडियो को देखकर कैलसी या स्प्रेडशीट की फ़ाइल को ओपन करना सीखें। आइए वीडियो को देखकर सीखते हैं स्प्रेडशीट की फ़ाइल को कैसे ओपन करते हैं। स्प्रेडशीट की फ़ाइल को ओपन करने के लिए सबसे पहले अपने पॉइंटर को स्टार्ट बटन पे लेके जाएँ, वहाँ पे एक बार क्लिक कर दें। तो यहाँ पे एक बॉक्स ओपन हो जाएगा। फिर अपने पॉइंटर को ऑल प्रोग्राम ऑप्शन पे लेकर आएँ, वहाँ पे क्लिक करें। फिर ओपन ऑफ़िस 4.1.2 ऑप्शन को सेलेक्ट कर लें। यहाँ पे बहुत प्रकार के ऑप्शन दिखाई देंगे। इनमें से आपको ओपन ऑफ़िस C A L C option को सेलेक्ट करना है। जैसे इस ऑप्शन पे सेलेक्ट करेंगे, क्लिक करेंगे, जो आपकी स्प्रेडशीट की फ़ाइल है वह ओपन हो जाएगी। अब आप सभी स्प्रेडशीट की फ़ाइल में कुछ डेटा को टाइप करें या फिर सामने दिए गए टेबल को देखकर अपनी सीट पर टाइप करें। क्या आपने दिए गए टेबल को टाइप कर लिया है? अब आप इनका सभी का टोटल करके दिखाएँ। अगर कोई समस्या हो तो वीडियो को देखकर सीखें। आइए वीडियो को देखकर सीखते हैं सम फॉर्मूला का उपयोग कैसे करते हैं। किसी भी नंबर को अगर टोटल करना है उसके लिए हम सम फॉर्मूला का उपयोग करेंगे। सबसे पहले जहाँ पे भी आपको टोटल निकालना है उस सेल पे क्लिक करें, वहाँ पे इक्वल टू को टाइप करें, फिर S U M sum type करें, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। हमने ब्रैकेट को यहाँ पे स्टार्ट किया, ओपन ब्रैकेट हमने यहाँ लगाया। अब जिस नंबर को भी आपको टोटल करना है उस नंबर को हम सेलेक्ट कर लेंगे, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। हमने नंबर को सेलेक्ट किया। सेलेक्ट करने के बाद आपको ब्रैकेट क्लोज करना है। हमने यहाँ पे ब्रैकेट को क्लोज किया, उसके बाद एक बार एंटर बटन को प्रेस किया तो आप देख सकते हैं ये टोटल नंबर यहाँ पे आ गया। बाकी नंबरों को भी टोटल निकालने के लिए आप इस सेल पे क्लिक करें और राइट साइड में जो कॉर्नर पे जो बटन है उसे नीचे की साइड में ड्रैग करें तो ऑटोमेटिक जितने भी नंबर्स हैं उनका टोटल आ जाएगा, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। फिर से यहाँ पे टोटल लिखें। यहाँ पे हमें फिर से सम फॉर्मूला लगाना है। इसके लिए यहाँ पे हम S U M sum type करेंगे, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। फिर ओपन ब्रैकेट हमने यहाँ पे लगाया, फिर नंबरों को हमने सेलेक्ट कर लिया जिनका हमें टोटल करना है, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। फिर ब्रैकेट को क्लोज करें और एंटर बटन दबा दें। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं इनका टोटल आ गया। बाकी नंबरों को टोटल निकालने के लिए यहाँ पे क्लिक करें और इसको राइट साइड में ड्रैग कर दें, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। तो इन सभी नंबरों का टोटल आ जाएगा।
तो इस प्रकार से आप सम फॉर्मूला का उपयोग कर सकते हैं। अब आप सभी स्टैंडर्ड टूल बार के ऑप्शंस के बारे में सीखेंगे। क्या आप जानते हैं स्टैंडर्ड टूल बार क्या होता है? स्टैंडर्ड टूल बार एक शॉर्टकट तरीका होता है जिसके अंदर सभी मेन्यू के ऑप्शंस उपलब्ध रहते हैं, जिनका उपयोग आप मेन्यू में ना जाकर इनका उपयोग आप डायरेक्टली कर सकते हैं। क्या आप बता सकते हैं स्टैंडर्ड टूल बार में हम किन किन ऑप्शंस को रख सकते हैं? स्टैंडर्ड टूल बार में हम मेन्यू बार के सभी ऑप्शंस को रख सकते हैं, जिसका उपयोग हम अपनी स्प्रेडशीट में स्टैंडर्ड टूल बार की मदद से कर सकते हैं। आइए वीडियो को देखकर एक एक ऑप्शंस को सीखना शुरू करते हैं। अगला ऑप्शन सेव का है। जैसे कि आप जानते हैं, सेव के द्वारा आप अपने फाइल को सेव कर सकते हैं। फाइल को सेव भी आप कई तरीकों से कर सकते हैं। आइए अब वीडियो को देखकर सीखते हैं स्टैंडर्ड टूल बार के द्वारा फाइल को कैसे सेव करते हैं।
आइए वीडियो को देखकर सीखते हैं अपने डॉक्यूमेंट को सेव कैसे करते हैं। आप सेव किसी भी तरीके से कर सकते हैं। आप चाहें सेव करने के लिए स्टैंडर्ड टूल बार के ऑप्शन, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है, हमने इस आइकन पे क्लिक किया तो एक बॉक्स आ गया। फिर आपको जिस लोकेशन पे भी आपको क्लिक करना है आप वहाँ पे उसे सेलेक्ट कर लें। फिर जहाँ पे फाइल नेम है वहाँ पे अपना नाम टाइप करें, फिर सेव पे क्लिक कर दें। इसके लिए आप चाहें तो कंट्रोल एस भी कर सकते हैं। कंट्रोल एस करेंगे तो भी इसी तरीके के बॉक्स आ जाएगा। फिर यहाँ पे नाम लिख के सेव पे क्लिक कर दें, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया गया। हमने फाइल मेन्यू पे क्लिक किया क्योंकि ऑलरेडी ये फाइल सेव थी, इसलिए सेव का ऑप्शन हाईलाइट नहीं हो रहा था, तो हमने यहाँ पे सेव एज पे क्लिक कर दिया। दोबारा से हमने इसके अंदर कुछ चेंजेस किया, हमने इसके लोकेशन को चेंज किया, फाइल नेम को भी हमने चेंज किया और किसी दूसरे नाम से ही हमने सेव कर दिया। तो आप फाइल मेन्यू का उपयोग भी कर सकते हैं अपने फाइल को सेव करने के लिए, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। अगर आप चाहें तो शॉर्टकट कमांड का उपयोग करना चाहते हैं तो आप शॉर्टकट कमांड का भी उपयोग कर सकते हैं। शॉर्टकट कमांड इसके लिए हम कंट्रोल एस यूज़ करेंगे, क्योंकि ये फाइल ऑलरेडी सेव है। अगर हम यहाँ पे कंट्रोल एस करेंगे तो कोई भी बॉक्स नहीं आएगा। अगर इसके अंदर हम कुछ एडिटिंग करते हैं फिर जाके कंट्रोल एस करते हैं तो जो भी हमने एडिटिंग बाद में किया है वो सेव हो जाएगा। इस प्रकार से आप सेव विकल्प का उपयोग कर सकते हैं।
स्प्रेडशीट में अगर आप एक और नई स्प्रेडशीट की फाइल को लेना चाहते हैं तो आप तो आप एक नई फाइल को कितने प्रकार से ले सकते हैं। स्प्रेडशीट में आप एक और नई स्प्रेडशीट की फाइल को लेने के कई तरीके होते हैं। पहला, आप फाइल मेन्यू की मदद से और दूसरा स्टैंडर्ड टूल बार के न्यू ऑप्शन की मदद से, और आप शॉर्टकट कमांड के द्वारा भी आप न्यू फाइल या डॉक्यूमेंट को ले सकते हैं जो कि कंट्रोल प्लस एन होता है। आइए अब वीडियो को देखकर सीखते हैं स्टैंडर्ड टूल बार की मदद से आप न्यू फाइल डॉक्यूमेंट को कैसे लेते हैं।
आइए वीडियो को देखकर नया फाइल लेना सीखते हैं।
आप नया फ़ाइल अलग अलग तरीकों से ले सकते हैं। सबसे पहला तरीका स्टैंडर्ड टूल बार के न्यू लिखे शॉर्टकट आइकन उस पर क्लिक करेंगे तो आपका नया पेज आ जाएगा। जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है, हमने यहाँ पे क्लिक किया, नया पेज आ गया। अब इस पेज को क्लोज कर दें यहाँ से, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है, हमने इसे यहाँ से क्लोज कर दिया। अब हम इसे दूसरे तरीके से लेंगे, फ़ाइल मेन्यू पे क्लिक करेंगे, न्यू पे क्लिक करेंगे और स्प्रेडशीट ऑप्शन है उस पर क्लिक कर देंगे। जैसे उस पर क्लिक करेंगे फिर से एक नया फ़ाइल ओपन हो जाएगा, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। तो ये सेकंड तरीका है, इस तरीके से आप पेज को ओपन कर सकते हैं। फिर से इसे क्लोज कर दें। तीसरा तरीका है शॉर्टकट कमांड का। शॉर्टकट कमांड के लिए आपको कंट्रोल के बटन को प्रेस करके रखना है, एक बार एन को दबाएँगे। जैसे ही कंट्रोल के बटन और एन को दबाएँगे आपका नया पेज आ जाएगा, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। तो इस प्रकार से आप नया पेज ले सकते हैं।
अगर आपको स्प्रेडशीट की कोई सेव डॉक्यूमेंट को ओपन करना हो तो उसे कैसे ओपन करेंगे? स्प्रेडशीट की सेव फ़ाइल को भी आप कई तरीकों से ओपन कर सकते हैं। पहला फ़ाइल मेन्यू से, दूसरा स्टैंडर्ड टूल बार से, तीसरा शॉर्टकट कमांड के द्वारा जो कि कंट्रोल प्लस ओ होती है। आइए अब वीडियो को देखकर सीखते हैं स्टैंडर्ड टूल बार के उपयोग से फ़ाइल को ओपन कैसे करते हैं।
अब आइए ओपन करना सीखते हैं कि हम किसी डॉक्यूमेंट को कैसे ओपन करते हैं। अपने पॉइंटर को स्टैंडर्ड टूल बार के ओपन लिखे ऑप्शन पे लेके जाएँ, जैसे आपको वीडियो में दिखाया गया, हमने वहाँ पे क्लिक किया तो इस तरीके से एक बॉक्स ओपन हो गया। जहाँ पे भी आपकी फाइल है, या जिस लोकेशन पे भी आपकी फाइल है, उस एड्रेस को आप सेलेक्ट कर लें। उस एड्रेस को सेलेक्ट करने के बाद आप कोई भी फाइल को, जिस फाइल को ओपन करना चाहते हैं उसे सेलेक्ट कर लें, फिर ओपन पे क्लिक कर दें। जो भी आपकी फाइल है वो ओपन हो जाएगी, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। दूसरे तरीके से ओपन करने के लिए आप सभी को फाइल मेन्यू पे क्लिक करना है। फाइल मेन्यू पे क्लिक करने के बाद फिर ओपन पे क्लिक करेंगे तो इस तरीके से एक बॉक्स आ जाएगा। जिस फाइल को भी आप ओपन करना चाहते हैं उस फाइल को सेलेक्ट कर लें, फिर ओपन पे क्लिक कर दें। तो यहाँ पर आप वीडियो में देख सकते हैं वह फाइल यहाँ से ओपन हो गई, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। अब इसे क्लोज कर दें। क्लोज करने के लिए यहाँ क्लोज बटन पर ले जाएं, वहाँ पे क्लिक कर दें। तीसरे तरीके से ओपन करने के लिए आपको shortcut command control plus O का उपयोग करना है। कंट्रोल के बटन को दबा कर रखें, ओ को बटन को एक बार प्रेस कर दें। इस तरीके से बॉक्स आ जाएगा। जो भी फाइल आपको ओपन करनी है उस फाइल को सेलेक्ट करें, पहले उसे सर्च करें, फिर उसको सेलेक्ट करें। सेलेक्ट करने के बाद ओपन पे क्लिक कर दें। जैसे ही ओपन पे क्लिक करेंगे वह फाइल आपकी ओपन हो जाएगी, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। तो इस प्रकार से आप अपने फ़ाइल को, किसी भी सेव फ़ाइल को आप ओपन कर सकते हैं।
अब एक अगले सेल में मैक्स टाइप करें। उसके नीचे सभी रो की मैक्सिमम वैल्यू को निकाल कर दिखाएँ। अगर कोई समस्या हो तो वीडियो को देखें।
आइए वीडियो को देखकर सीखते हैं मैक्सिमम फार्मूला का उपयोग कैसे करते हैं। जैसे कि आप जानते हैं, मैक्सिमम फार्मूला की मदद से आप जो भी आप रेंज सेलेक्ट करेंगे उसके अंदर जो सबसे मैक्सिमम वैल्यू होगी उसे शो करेगा। जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है, हमने कॉलम में मैक्सिमम मैक्स हमने टाइप किया। यहाँ पे हमें एक रो में से मैक्सिमम वैल्यू को निकालना है कि इस रो के अंदर सबसे बड़ी वैल्यू कौन सा है। उसके लिए हम यहाँ पे मैक्सिमम फार्मूला का उपयोग करेंगे। जिस सेल के अंदर भी आपको ये फॉर्मूला या मैक्सिमम वैल्यू निकालना है, वहाँ पे सबसे पहले इक्वल टू को टाइप करें, फिर मैक्स को लिखें, एम ए एक्स मैक्स लिखें, ब्रैकेट को स्टार्ट कर दें। जितने भी नंबर्स हैं जिस रो या कॉलम से आप निकालना चाहते हैं उसको सेलेक्ट कर लें। जैसे आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है, हमने पहले रो को सेलेक्ट कर लिया, फिर ब्रैकेट को क्लोज कर दें। ब्रैकेट को क्लोज करने के बाद एक बार एंटर हिट कर दें। एंटर बटन प्रेस करने के बाद आप देखेंगे जो इस रो के अंदर सबसे बड़ी संख्या थी, जो बड़ी नंबर थी, वो यहाँ पे रिजल्ट में आ जाएगा, जैसे आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। अगर आप बाकी रो के भी निकालना चाहते हैं, आप इसको क्लिक कर लें। क्लिक करने के बाद इसके जो कॉर्नर है, यहाँ पर हम दोबारा से देखते हैं कि मैक्सिमम फार्मूला का उपयोग कैसे करते हैं। फिर से इक्वल लिखें, मैक्स लिखें, ब्रैकेट को स्टार्ट करें, जितने नंबर है उन नंबर को आप सेलेक्ट कर लें, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। फिर ब्रैकेट को क्लोज करें। क्लोज करने के बाद एंटर बटन प्रेस करें। जैसे एंटर बटन को दबाएँगे तो आप देखेंगे जो इस रो की सबसे बड़ी नंबर है वो यहाँ पे आ जाएगा। फिर आप राइट साइड में क्लिक करने के बाद जो कॉर्नर पे छोटा सा बटन है उस पर क्लिक करें और नीचे ड्रैग कर लें, तो बाकी नंबर्स भी उसका मैक्सिमम नंबर यहाँ पे निकल के आ जाएगा, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। तो इस प्रकार से आप मैक्सिमम फार्मूला का उपयोग कर सकते हैं।
क्या आप जानते हैं डॉक्यूमेंट एज ईमेल का उपयोग क्यों करते हैं? डॉक्यूमेंट एज ईमेल से आप अपने स्प्रेडशीट के डॉक्यूमेंट को किसी दूसरे के पास मेल कर सकते हैं या फिर सेंड कर सकते हैं। इसके लिए आपके पास आउटलुक का अकाउंट होना चाहिए अथवा आपकी विंडो किसी लाइव अकाउंट से कनेक्ट होनी चाहिए। लाइव अकाउंट जैसे कि हॉटमेल, लाइव इत्यादि। आइए अब वीडियो को देखकर सीखते हैं डॉक्यूमेंट एज ईमेल के द्वारा डॉक्यूमेंट को कैसे सेंड करते हैं।
आइए वीडियो को देखकर डॉक्यूमेंट एज ईमेल का उपयोग करना सीखते हैं। जैसे कि आप जानते हैं, डॉक्यूमेंट एज ईमेल की मदद से अपने डॉक्यूमेंट को किसी दूसरे यूज़र को आप सेंड कर सकते हैं। इसके लिए आप सभी को सबसे पहले स्टैंडर्ड टूल बार के यहाँ पे आप देख सकते हैं जो शॉर्टकट डॉक्यूमेंट एज ईमेल का ऑप्शन है, अपने पॉइंटर को वहाँ पे लेके आए और यहाँ पे क्लिक कर दें। जैसे यहाँ पे क्लिक करेंगे, जैसे आप क्लिक करेंगे यहाँ पे आउटलुक का एक बॉक्स ओपन हो जाएगा, क्योंकि ये विंडो आउटलुक के साथ कनेक्ट है, लिंक्ड है, इसीलिए यहाँ पर आप देख सकते हैं ये आउटलुक का बॉक्स ओपन हो गया। अब जिस यूजर को भी आपको ये डॉक्यूमेंट सेंड करना है, जहाँ पे टू लिखा है वहाँ पे उस यूजर का यहाँ पे ईमेल आईडी टाइप करेंगे। जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है, हमने यहाँ पे ईमेल आईडी टाइप किया। आप यहाँ पे देख सकते हैं अटैच में जो भी हमारी फाइल है वो ऑटोमेटिक यहाँ पे अटैच हो चुकी है। जैसे ही आप सेंड के बटन पे क्लिक करेंगे, यह डॉक्यूमेंट जिस यूजर का भी ईमेल आईडी आपने टाइप किया उसके पास सेंड हो जाएगा। इसके लिए आप सभी को इंटरनेट कनेक्शन की भी जरूरत है। अगर इंटरनेट कनेक्शन नहीं है तो आप अपने डॉक्यूमेंट को सेंड नहीं कर सकते। क्या आप जानते हैं एडिट फाइल का उपयोग क्यों करते हैं? एडिट फाइल से आप अपने डॉक्यूमेंट को रीड ओनली और एडिट एडिटेबल को चेंज कर सकते हैं। जब आप एडिट फाइल पर क्लिक करेंगे तो आपके स्टैंडर्ड टूलबार के सारे ऑप्शंस हाइड हो जाएंगे। आइए अब वीडियो को देखकर सीखते हैं एडिट फाइल का उपयोग कैसे करते हैं। आइए वीडियो की मदद से एडिट फाइल के बारे में सीखते हैं कि इससे क्या होता है। जैसे कि आप जानते हैं, एडिट फाइल की मदद से आप जो भी आपका जो फाइल है उसके अंदर कोई भी चीज़ आप एडिट नहीं कर सकते, उसके अंदर कोई भी चेंजेस नहीं कर सकते। इसके लिए अपने पॉइंटर को स्टैंडर्ड टूल बार के एडिट फाइल ऑप्शन पे लेके जाना है। जैसे ही वहाँ पे क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे जो फॉर्मेटिंग टूल बार के कुछ ऑप्शन थे, स्टैंडर्ड टूल बार के जो ऑप्शन थे वो हाइड हो गए हैं। सिर्फ आपको जो यहाँ पे डेटा टाइप किया वो आपको यहाँ पे सीट दिखाई दे रहा होगा और डेटा जो आपने टाइप किया है वो डेटा आपको पास यहाँ पे दिखाई दे रहे होंगे। आप जैसे ही इसके अंदर कुछ एडिटिंग करेंगे तो आप देख सकते हैं यहाँ पे document open in read only mode, तो ये सिर्फ रीड आप इसे कर सकते हैं, इसके अंदर आप कोई भी चेंजेस नहीं कर सकते। जैसे आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है, हम इनमें से कोई डेटा को डिलीट करना चाह रहे हैं लेकिन ये डिलीट नहीं हो रहा, और इसके अंदर हम कुछ टाइप करना चाह रहे हैं तो ये टाइप भी नहीं हो रहा। इसको वापस नॉर्मल व्यू में लाने के लिए अपने पॉइंटर को फिर से एडिट फाइल विकल्प पे लेके आए, वहाँ पे क्लिक कर दें। तो जैसे वहाँ पे क्लिक करेंगे तो देख सकते हैं आप यहाँ पे जो टूल टूल बार हाइड हुए थे वो यहाँ पे शो हो रहे हैं। जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है, यहाँ पे फॉर्मेटिंग बार भी आ चुका है और स्टैंडर्ड टूल बार का ऑप्शन भी आ चुका है। जब आप इसके अंदर कुछ भी एडिटिंग करेंगे तो आप देख सकते हैं यहाँ पे अब, अब एडिटिंग हो रहा है।
अगला विकल्प PDF का है।
PDF विकल्प से आप अपने स्प्रेडशीट के डॉक्यूमेंट को PDF में बदल सकते हैं, जिसके द्वारा आप अपने डॉक्यूमेंट को सुरक्षित रख सकते हैं। आप PDF बनाने के बाद डॉक्यूमेंट में कोई भी दोबारा से चेंज नहीं कर सकते। PDF का फुल फॉर्म होता है पोर्टेबल डॉक्यूमेंट फॉर्मेट। आइए अब वीडियो को देखकर सीखते हैं कि PDF विकल्प के द्वारा स्प्रेडशीट के डॉक्यूमेंट को कैसे PDF में बदलते हैं।
आइए वीडियो को देखकर सीखते हैं पीडीएफ फाइल का उपयोग कैसे करते हैं। पीडीएफ फाइल को कन्वर्ट करने के लिए सबसे पहले आप पीडीएफ की फाइल को कन्वर्ट दो तरीकों से कर सकते हैं। एक, जो आपके स्टैंडर्ड टूल बार के अंदर शॉर्टकट कमांड बना हुआ है, शॉर्टकट आइकन बना हुआ है, आप वहां पे क्लिक करके डायरेक्टली इसको पीडीएफ की फाइल में कन्वर्ट कर सकते हैं। दूसरा तरीका, आप फाइल मेन्यू में जाके एक्सपोर्ट एज पीडीएफ ऑप्शन को सेलेक्ट करेंगे तो भी ये पीडीएफ की फाइल में कन्वर्ट हो जाएगी। स्टैंडर्ड टूल बार के शॉर्टकट आइकन पीडीएफ डायरेक्टली पे क्लिक किया वहाँ पे, तो आप देख सकते हैं इस तरीके का एक बॉक्स आ गया। जिस लोकेशन पे भी आपको अपनी फाइल को सेव करनी है उस लोकेशन को आप सेलेक्ट कर लें। फिर जिस नाम से भी आपको सेव करना है उस नाम को यहाँ पे टाइप करें और सेव पे क्लिक कर दें। जैसे ही सेव पे क्लिक करेंगे, जो ये आपकी फाइल है वो पीडीएफ की फाइल में कन्वर्ट हो जाएगी, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। इसको चेक करने के लिए कि ये फाइल आपकी बनी ही नहीं है, तो इसको आप मिनिमाइज करके आप उस फाइल को देख सकते हैं। जैसे आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है, हमने यहाँ से इसे मिनिमाइज किया। अब हम यहाँ पे चेक कर रहे हैं कि ये फाइल पीडीएफ में कन्वर्ट हुई है या नहीं। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं जो ये फाइल है वो पीडीएफ में कन्वर्ट हो चुकी है। आप इस पर डबल क्लिक करें, जैसे ही डबल क्लिक करेंगे यह फाइल ओपन हो जाएगी। तो अब आप देख सकते हैं इसके अंदर आप कुछ भी एडिटिंग नहीं कर सकते, ये आपकी फाइल सिक्योर हो गई है। फिर से अपनी फाइल पे आए। अब हम दूसरे तरीके से पीडीएफ की फाइल को बनाना सीखेंगे। फाइल मेन्यू पे क्लिक किया, फिर एक्सपोर्ट ऑप्शन को हमने सेलेक्ट कर लिया। जैसे हमने एक्सपोर्ट ऑप्शन को सेलेक्ट किया तो सबसे पहले यहाँ पे सेव करने का ऑप्शन आ रहा है। आप इस फाइल को कहाँ पे सेव करना चाहते हैं उस लोकेशन को आप सेलेक्ट कर लें। जो आपकी फाइल नेम देना चाहते हैं, जो भी आप फाइल नेम देना चाहते हैं वह फाइल नेम यहाँ पे टाइप करें, फिर सेव पे क्लिक करें। सेव पे क्लिक करने के बाद आपको पीडीएफ का इस तरीके से ऑप्शन आएगा। अगर आप इस पे सिक्योरिटी लगाना चाहते हैं, पासवर्ड लगाना चाहते हैं, अगर आप चाहते हैं कि ये पीडीएफ की फाइल कोई भी ओपन ना कर सके, तो उसके लिए यहाँ पे आप पासवर्ड सेट कर सकते हैं, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। हमने यहाँ पे एक पासवर्ड दिया, फिर इसे यहाँ पे कंफर्म किया।
फिर परमिशन के लिए भी आपको पासवर्ड देना है, फिर उसे कंफर्म करना है, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। आप सभी को यहाँ पे याद रखना है, ध्यान रखना है कि जो आप पासवर्ड देंगे ये चारों पासवर्ड यहाँ पे सेम होना चाहिए। यहाँ पे आपको एक ही पासवर्ड देना है, यहाँ पे अलग नहीं होना चाहिए। फिर ओके के बटन पे क्लिक करें। ओके के बटन पे क्लिक करने के बाद आप सभी को एक्सपोर्ट ऑप्शन को सेलेक्ट करना है, जैसे कि वीडियो में दिखाया जा रहा है। जो ये आपकी नॉर्मल फाइल थी, ये फाइल PDF में कन्वर्ट हो जाएगी। इसको आप चेक करने के लिए इसे मिनिमाइज करें। मिनिमाइज करने के बाद यहाँ पर आप देखते हैं जो भी नाम से अपने फाइल को सेव किया था, अब इस फाइल को जब आप ओपन करेंगे या कोई दूसरा यूजर इसे ओपन करेगा तो इसे ओपन नहीं कर पाएगा। जब भी इसे ओपन करेगा, इसको ओपन करने के लिए यहाँ पे पासवर्ड पूछा जाएगा। अगर उस यूजर को पासवर्ड पता है तभी इस फाइल को वो देख सकता है, अगर पासवर्ड नहीं पता तो इस फाइल को ओपन नहीं कर पाएगा। तो हमने यहाँ पे पासवर्ड टाइप किया, ओके पे क्लिक कर दिया। जैसे हमने ओके पे क्लिक किया तो आप देख सकते हैं ये फाइल ओपन हो चुकी है। अब इस फाइल को हम देख सकते हैं, जो भी इसके अंदर कंटेंट्स हैं उसे हम रीड कर सकते हैं। तो इस प्रकार से आप PDF की फाइल को बना सकते हैं। उसके अंदर आप सिक्योरिटी लगा सकते हैं, पासवर्ड लगा सकते हैं, जिससे कोई दूसरा यूजर इस फाइल को ना देख पाए।
अब आप सभी एक नई कॉलम में इफ टाइप करें। यहाँ पे इफ formula का उपयोग करके दिखाएं। अगर कोई समस्या हो तो वीडियो को देखकर सीखें।
आइए वीडियो को देखकर सीखते हैं इफ formula का उपयोग कैसे करते हैं। सबसे पहले आप देख सकते हैं जो भी हमने यहाँ पे एक्स्ट्रा लिखा था हमने इसको डिलीट कर दिया। हमने एक कॉलम में क्लिक किया, वहाँ पे हमने इफ लिखा क्योंकि हमें इफ formula का उपयोग करना है। इफ formula को उपयोग करने के लिए सबसे पहले आपको इक्वल टू टाइप करना है, फिर इफ लिखना है। हमने यहाँ पे ब्रैकेट को स्टार्ट किया। यहाँ पे आपको कोई टेस्ट वैल्यू देना है जिसके ऊपर आप कंडीशन लगाना चाहते हैं, उस वैल्यू को आपको सेलेक्ट करना है। तो हमने यहाँ पे एक टेस्ट वैल्यू सेलेक्ट किया, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। हमने यहाँ पे ग्रैंड टोटल जो डी कॉलम का पहला डी वन है सेल, उसको हमने सेलेक्ट कर लिया। अब हम इसके ऊपर कंडीशन लगाएंगे। हमें इसके ऊपर कंडीशन लगाना है, अगर जो ये सेल एक हज़ार चार सौ छप्पन से इसके ऊपर कोई भी आप कंडीशन लगा सकते हैं कि ये कंडीशन इससे ज़्यादा होना चाहिए या कम होना चाहिए। अगर कम हो तो क्या रिजल्ट आना चाहिए, अगर ज़्यादा हो तो क्या रिजल्ट आना चाहिए। तो आप अलग अलग प्रकार के कंडीशन लगा सकते हैं। हमने पे कंडीशन दिया, अगर ये सेल अगर थाउजेंड से ज़्यादा है तो हमें यहाँ पे शो करे जो रिजल्ट में लिखा है वो ओके लिखा हुआ है, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। हमने यहाँ पे इन्वर्टेड कोमा के अंदर ओके लिखा, फिर हमने यहाँ सेमी कॉलन लगाया, फिर अगर इससे कम है तो यहाँ पे कैंसिल लिखा हुआ है। दो स्टेटमेंट हमने यहाँ पे दिया जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। फिर ब्रैकेट को क्लोज करके हमने एंटर बटन को प्रेस किया तो आप देखते हैं यहाँ पे ओके लिखा हुआ आ गया, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। फिर हमने यहाँ से ड्रैग किया, जो भी वैल्यू हज़ार से ज़्यादा था वहाँ पे ओके लिखा हुआ आ गया और जो वैल्यू हज़ार से कम था वहाँ पे कैंसिल लिखा हुआ आ गया। तो इस प्रकार से आप इफ फार्मूला का उपयोग कर सकते हैं।
अगला विकल्प प्रिंट फाइल डायरेक्टली का है। इसके द्वारा आप अपने स्प्रेडशीट के डॉक्यूमेंट का प्रिंट ले सकते हैं। आइए वीडियो को देखकर सीखते हैं कि प्रिंट फाइल डायरेक्टली का उपयोग कैसे करते हैं।
आइए वीडियो को देखकर प्रिंट फाइल डायरेक्टली का उपयोग करना सीखते हैं। आप अपने स्टैंडर्ड टूल बार के ऑप्शन प्रिंट फाइल डायरेक्टली पे लेके जाएं, वहां पे क्लिक कर दें। जब आप यहाँ पे क्लिक करेंगे, जो भी आपकी फाइल है, जो भी आपका डॉक्यूमेंट है, यहाँ से आप अपने डॉक्यूमेंट को डायरेक्टली प्रिंट दे सकते हैं। इसके लिए प्रिंटर कनेक्ट होना चाहिए।
अब आप पेज प्रीव्यू के बारे में सीखेंगे। अगर आपको अपने स्प्रेडशीट के डॉक्यूमेंट के प्रीव्यू को देखना है तो आप पेज प्रीव्यू का उपयोग करेंगे। आइए अब वीडियो को देखकर जानते हैं कि पेज प्रीव्यू से क्या होता है।
आइए वीडियो को देखकर प्रीव्यू विकल्प का उपयोग करना सीखते हैं कि प्रीव्यू से क्या होता है। सबसे पहले अपने पॉइंटर को स्टैंडर्ड टूल बार के प्रीव्यू ऑप्शन पे लेके आए, वहां पे क्लिक कर दें। जैसे ही वहां पे क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे जो आपका पेज है कुछ इस प्रकार से दिखाई देगा। आप उसका प्रीव्यू देख सकते हैं, प्रिंट प्रीव्यू में देख सकते हैं कि वो किस तरीके से प्रिंट होएगा, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। फिर आप अपने इस प्रीव्यू को यहाँ से इसके साइज को आप कम या ज़्यादा कर सकते हैं, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। फिर यहाँ पे ये फॉर्मेट पेज का ऑप्शन दिया हुआ है, अगर इसको आप फॉर्मेट करना चाहते हैं, पेज की स्टाइल को अगर चेंज करना चाहते हैं तो आप यहाँ से चेंज कर सकते हैं, जैसे कि वीडियो में दिखाया जा रहा है। अगर आप इसे फिर से नॉर्मल व्यू में करना चाहते हैं तो क्लोज प्रीव्यू पे क्लिक कर दें, ये नॉर्मल व्यू में आ जाएगा।
आइए अब जानते हैं कि स्पेलिंग और ऑटो चेक विकल्प से क्या होता है। अगर आपको अपने डॉक्यूमेंट में कोई वर्ड गलत गलत टाइप किया हो तो उसको ठीक करने के लिए आप स्पेलिंग विकल्प का उपयोग करेंगे। इसके लिए शॉर्टकट कमांड F7 का भी उपयोग कर सकते हैं। आइए अब वीडियो को देखकर सीखते हैं कि स्पेलिंग और ऑटो स्पेल चेक का उपयोग कैसे करते हैं।
आइए वीडियो को देखकर spell check and auto check के बारे में सीखते हैं कि इससे क्या होता है। सबसे पहले हमने एक सेल के अंदर क्लिक किया, हम वहाँ पे पहले कुछ टाइप करेंगे, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। हमने यहाँ पे स्प्रेडशीट लिखा, तो आप देख सकते हो जो भी हमने यहाँ पे स्प्रेडशीट लिखा है उसकी स्पेलिंग गलत है। हमने स्पेलिंग गलत लिखा तो आप देख सकते हो इसके नीचे रेड कलर की हल्की सी लाइन शो हो रही है। ये स्पेल चेक या ऑटो चेक की मदद से होता है। जैसे हमने यहाँ पे आप देख सकते हो स्पेल ऑटो चेक पे क्लिक किया, जो रेड कलर से नीचे हाईलाइट हो रहा था उस पर जैसे हमने क्लिक किया तो जो यहाँ पे रेड कलर था वो हाइड हो गया। हमने फिर से इस पर क्लिक किया, जब उसको एक बार आप एक्टिव कर देंगे क्लिक करके, जब भी रॉन्ग स्पेलिंग टाइप करेंगे तो नीचे रेड कलर से हाईलाइट हो जाएगा। हमने इसको एक बार सेलेक्ट करके इसको फिर से एक्टिव किया, जैसे आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। जब भी हम कोई स्पेलिंग टाइप करेंगे, हमने यहाँ पे देखा कंप्यूटर को लिखा, हमने यहाँ पे कंप्यूटर लिखा तो यहाँ पे आप देख सकते हैं इसके नीचे रेड लाइन आ गई। स्पेलिंग चेक की मदद से आप जब आप स्पेलिंग चेक पे क्लिक करेंगे तो आप देख सकते हैं उससे रिलेटेड जो सही वर्ड है वो ऑटोमेटिक यहाँ पे आ जाएगा सजेशन बॉक्स में। आप उसको सेलेक्ट करके उसे आप रिप्लेस कर सकते हैं जो करेक्ट वर्ड है। आप यहाँ पे देख सकते हैं हमने गलत लिखा था, इसको सही वर्ड को सेलेक्ट किया और उसको हमने रिप्लेस कर दिया। इस प्रकार से आप ऑटो चेक की मदद से ऑटो चेक और स्पेल चेक का उपयोग कर सकते हैं।
अब इसके आगे के तीन ऑप्शन जैसे कि कट, कॉपी और पेस्ट के बारे में सीखते हैं। जैसे कि आप जानते हैं, कट, कॉपी और पेस्ट आप एडिट मेन्यू के द्वारा भी कर सकते हैं और इसका उपयोग आप शॉर्टकट कमांड के द्वारा भी कर सकते हैं। कट के लिए कंट्रोल प्लस एक्स, कॉपी के लिए कंट्रोल प्लस सी, पेस्ट के लिए कंट्रोल प्लस वी होता है। आइए अब वीडियो को देखकर सीखते हैं कि स्टैंडर्ड टूल बार के द्वारा कट, कॉपी और पेस्ट कैसे करते हैं। आइए वीडियो को देखकर कॉपी, पेस्ट और कट करना सीखते हैं। जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पे हमारा डेटा टाइप है पहले से ही, यहाँ पर हमने एक टेबल को टाइप किया था, जैसे आप वीडियो में देख सकते हैं। अभी हमें इस डेटा को कॉपी करके दूसरे शीट पे लेके जाना है, तो इसके लिए हमें पहले से सिलेक्ट करेंगे। सिलेक्ट करने के बाद हम इसे कॉपी कर लेंगे। जैसे आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है कि हमें इस डेटा को सेकंड सीट पे ले जाना है, तो हमने यहाँ पर आपको सेकंड सीट दिखाया, वहाँ पे क्लिक करके हमने फिर से पहले सीट पे क्लिक किया, जो भी यहाँ पे डेटा है उसको हमने सेलेक्ट किया।
हम चाहते हैं कि यहाँ से हट के वो दूसरी जगह पे आ जाए तो इसके लिए हम कट करेंगे। स्टैंडर्ड टूल बार के हम कट ऑप्शन पे लेके गए, वहाँ पे क्लिक किया, तो आप देख सकते हैं यहाँ से कट हो गया। अब जहाँ पे भी आपको पेस्ट करना है वहाँ पे क्लिक करें तो आप देख सकते हैं अभी हमारा फ़र्स्ट सेल है, वहाँ पे क्लिक है। फिर हम स्टैंडर्ड टूल बार के पेस्ट ऑप्शन पे लेके गए, वहाँ पे क्लिक कर दिया। जो भी डेटा हमने कॉपी किया था, कट किया था, आप देख सकते हैं वो डेटा यहाँ पे सी टू पे आ गया है। सी वन पे क्लिक करें तो आपको दिखाई देगा यहाँ पे कोई भी डेटा भी नहीं बचा है, क्योंकि हमने इसे कट करके यहाँ से हटा के इसे दूसरी जगह पे हमने पेस्ट कर दिया। जैसे कि आप वीडियो में देख सकते हैं ये अब सीट टू पे आ चुका है। तो इस प्रकार से आप कॉपी तो आप इस प्रकार से कट कर सकते हैं। फिर से अगर आपको पहले सीट पे ले जाना है तो इसके लिए जो भी ये डेटा है इसको सेलेक्ट करें। अब हम इसे कॉपी करेंगे। कॉपी करने के लिए आप स्टैंडर्ड टूल बार के कॉपी ऑप्शन पे ले जाएँ। आप इसके लिए चाहे तो शॉर्टकट कमांड कंट्रोल सी भी यूज कर सकते हैं, कंट्रोल प्लस सी। फिर इसको जहाँ पे भी आपको पेस्ट करना है, हमें पहले सीट पे लाना है। तो आप देख सकते हैं हमने यहाँ पे सेल जो सीट है, सीट के बीच में हमने क्लिक किया था, जैसे हमने वहाँ पे पेस्ट किया ये सीट के बीच में आ गया। इसको यहाँ से हम कट कर देंगे, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। जहाँ पे आपको चाहिए वहाँ पे पहले क्लिक करें, फिर पेस्ट करने के लिए स्टैंडर्ड टूल बार पे क्लिक कर दें। जो स्टैंडर्ड टूल बार के शॉर्टकट पेस्ट का ऑप्शन है वहाँ पे क्लिक करें। हमने यहाँ पे डायरेक्टली शॉर्टकट कमांड का उपयोग किया, जैसे कि आप वीडियो में देख सकते हैं। जैसे हमने यहाँ पे कंट्रोल प्लस we किया तो वो डेटा यहाँ पे कॉपी हो गया, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। शॉर्टकट कमांड या स्टैंडर्ड टूल बार की मदद से कट, कॉपी, पेस्ट करना सीख सकते हैं।
फॉर्मेट पेंट ब्रश का उपयोग क्यों करते हैं? फॉर्मेट पेंट ब्रश के द्वारा आप किसी एक सेल पर हुई फॉर्मेटिंग या टेबल पर किए हुए फॉर्मेटिंग को दूसरे सेल पर लगा सकते हैं कि वह फॉर्मेटिंग वैसे ही दिखेगी जैसे कि आपने जहाँ से भी वो फॉर्मेटिंग फॉर्मेट पेंट ब्रश से सिलेक्ट की होगी। आइए वीडियो को देखकर सीखते हैं कि फॉर्मेट पेंट ब्रश का उपयोग कैसे करते हैं। आइए वीडियो को देखकर फॉर्मेट पेंट ब्रश के बारे में सीखते हैं। फॉर्मेट पेंट ब्रश से क्या होता है? जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है, यहाँ पर हमने कुछ डेटा को टाइप किया हुआ है। अभी हम इसके अंदर कुछ फॉर्मेटिंग करेंगे। सबसे पहले हमने डेटा को जो टेबल बनाया उस टेबल को हमने सेलेक्ट किया। सेलेक्ट करने के बाद हमने इस पर बैकग्राउंड कलर अप्लाई कर दिया। जैसे कि आप वीडियो में देख सकते हैं, हमने यहाँ पे बैकग्राउंड हमने इसे हाईलाइट कर दिया, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया गया। सेकंड सीट पे भी हमने वही डेटा को टाइप किया था, कॉपी पेस्ट किया था, जैसे कि आपको याद होगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं इसके अंदर कोई भी फॉर्मेटिंग नहीं है। हम चाहते हैं जो फॉर्मेटिंग सीट वन पे है वो सेम फॉर्मेटिंग सीट टू पे भी आए। इसके लिए हमने पहले जो सीट वन पे जो भी फॉर्मेटिंग था, जो भी डेटा था, हमने उसको सेलेक्ट किया। सेलेक्ट करने के बाद अपने पॉइंटर को फॉर्मेट पेंट ब्रश टूल पे लेके गए, वहां पे क्लिक कर दिया।
क्लिक करने के बाद अब हम सीट टू पे जाएँगे, जहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पे डेटा टाइप है पहले से ही, लेकिन इसके अंदर कोई फॉर्मेटिंग नहीं है। अब हम इसको सेलेक्ट कर लेंगे, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। हमने इसको सेलेक्ट किया तो आप देख सकते हैं इसके अंदर भी वहीं पर सेम फॉर्मेटिंग आ गया, जो सीट वन के अंदर फॉर्मेटिंग है, जैसे कि आपको वीडियो के अंदर दिखाया जा रहा है। इस प्रकार से आप फॉर्मेट पेंट ब्रश का उपयोग कर सकते हैं।
अगला ऑप्शन अंडू और रीडू का है। जैसे कि आपने कॉपी और पेस्ट का उपयोग किया है, वैसे ही आप अंडू और रीडू का भी उपयोग करेंगे। अगर कोई समस्या हो तो आप सभी वीडियो को देखकर सीखें कि अंडू और रीडू का उपयोग कैसे करते हैं।
आइए वीडियो को देखकर सीखते हैं अंडू और रीडू का उपयोग कैसे करते हैं। सबसे पहले आप देख सकते हैं दोनों सीट पे हमने कुछ डेटा को टाइप किया है और दोनों पे फॉर्मेटिंग किया हुआ है। अगर आपको इस फॉर्मेटिंग को हटाना है तो हम अंडू पे क्लिक करेंगे। अब स्टैंडर्ड टूल बार के हम अंडू विकल्प को सिलेक्ट किया तो जो भी हमने फॉर्मेटिंग को क्लिक किया था वो हट गया यहाँ से। जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है, हमने सीट वन पे क्लिक किया, यहाँ पे भी अभी देख सकते हैं फॉर्मेटिंग है। इस फॉर्मेटिंग को हटाने के लिए हमने फिर से अंडू पे क्लिक किया तो देख सकते हैं जो भी फॉर्मेटिंग था वो हट गया। आप अंडू करने के लिए shortcut command control plus Z का भी उपयोग कर सकते हैं। अभी वापस लाने के लिए अभी देख सकते हैं दोनों पे फॉर्मेटिंग हट गया है। अभी हम वापस लाने के लिए रीडू का उपयोग करेंगे। स्टैंडर्ड टूल बार के रीडू ऑप्शन पे लेके गए, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। हमने यहाँ पे लेके गए अपने पॉइंटर को और रीडू पे एक बार क्लिक कर दिया। तो आप देखते हैं सो सीट वन पे जो फॉर्मेटिंग पहले हटा था वह फॉर्मेटिंग फिर से वापस आ गई, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। सीट टू सीट टू पे देख सकते हैं फॉर्मेटिंग अभी नहीं है। जैसे हम रीडू पे क्लिक करेंगे जो भी फॉर्मेटिंग हटा था वह फिर से आ जाएगा। आप रीडू करने के लिए shortcut command control plus Y का भी उपयोग कर सकते हैं। तो इस प्रकार से आप अंडू और रीडू का उपयोग कर सकते हैं।
अगला विकल्प हाइपरलिंक का है। इसके द्वारा आप अपने स्प्रेडशीट के करंट सेल पे किसी दूसरे फाइल के लिंक को दे सकते हैं। आइए वीडियो को देखकर सीखते हैं हाइपरलिंक कैसे इंसर्ट करते हैं। आइए वीडियो को देखकर हाइपरलिंक के बारे में सीखते हैं। जैसे कि आप वीडियो में देख रहे हैं, हमें यहाँ सेल, इस सेल के अंदर हमें हाइपरलिंक को लगाना है। इसके लिए हमने सेल को सेलेक्ट किया, फिर स्टैंडर्ड टूल बार के हाइपरलिंक ऑप्शन पे क्लिक किया। इस तरीके के एक बॉक्स ओपन हो गया, जैसे कि आप वीडियो में देख सकते हैं। फिर ओपन फाइल पे हमने क्लिक किया। यहाँ से जिस फाइल को भी आप अटैच करना चाहते हैं उस फाइल को सिलेक्ट कर लें। जिस लोकेशन पे भी आपकी फाइल है उस लोकेशन को पहले ओपन करें, वहां से फाइल को सिलेक्ट करें।
जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है, हमने एक कैलसी फ़ाइल को सिलेक्ट किया, फिर ओपन पे क्लिक कर दिया। जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया गया, जो भी उसकी पाथ है, जो भी उसकी लिंक है, यहाँ बन के आ गया। फिर हमने अप्लाई पे क्लिक किया और क्लोज पे क्लिक कर दिया। तो आप देख सकते हैं ये लिंक उस सेल के अंदर इंसर्ट हो गया। जब आप इस लिंक पे क्लिक करेंगे, जो भी फ़ाइल आपने अटैच किया था, वह फ़ाइल ओपन हो जाएगा। जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है, वह फ़ाइल यहाँ से ओपन हो गई, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। तो इस प्रकार से आप हाइपरलिंक का उपयोग कर सकते हैं। अब आप शॉर्ट असेंडिंग और शॉर्ट डिसेंडिंग के बारे में सीखेंगे। इसके द्वारा आप अपने सेल के डेटा को बढ़ते क्रम और घटते क्रम में रख सकते हैं। आइए अब वीडियो को देखकर सीखते हैं शॉर्ट असेंडिंग और शॉर्ट डिसेंडिंग का उपयोग कैसे करते हैं। आइए वीडियो को देखकर शॉर्ट असेंडिंग और डिसेंडिंग के बारे में सीखते हैं। इसके लिए सबसे पहले किसी भी एक कॉलम को सिलेक्ट कर लें। जैसे कि आप वीडियो में देख सकते हैं, हमने क्वांटिटी वन वाले कॉलम को सिलेक्ट किया, फिर अपने पॉइंटर को असेंडिंग ऑर्डर पे लेके वहाँ पे क्लिक कर दिया। यहाँ पे इस तरीके का एक बॉक्स आ जाएगा और फिर हमने करंट सिलेक्शन पे क्लिक कर दिया, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। जैसे हमने क्लिक किया तो आप देख सकते हैं इसका ऑर्डर चेंज हो गया, अब ये बढ़ते क्रम में आ गया है। इसी प्रकार से अगर किसी और के आपको नंबर को चेंज करना है, उसके ऑर्डर को चेंज करना है, आप उस कॉलम को या रो को सिलेक्ट कर लें, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है, हमने यहाँ पे सिलेक्ट किया, क्वांटिटी टू कॉलम को हमने सिलेक्ट किया, फिर डिसेंडिंग ऑप्शन पे लेके गए और वहाँ पे क्लिक कर दिया, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। फिर हमने करंट सिलेक्शन पे क्लिक किया तो आप देख सकते हैं जो इसका ऑर्डर है वो चेंज हो गया है। अभी ये घटते क्रम में आ गया है, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। सबसे पहले बड़ी वैल्यू है, फिर उसके बाद कम कम और फिर सबसे लास्ट में सबसे कम वैल्यू है। अगर इसको आपको फिर से इसको ऑर्डर को चेंज करना है, इसको सेलेक्ट करें, असेंडिंग पे लेके जाएँ और वहां पे क्लिक कर दें, ये फिर से इसका ऑर्डर चेंज हो जाएगा, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। आप चाहें तो इसे दूसरे तरीके से भी इसके ऑर्डर को आप चेंज कर सकते हैं। इसके लिए आपको डेटा मेन्यू पे क्लिक करना है, फिर सॉर्टिंग ऑप्शन को सेलेक्ट कर लेना है, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। फिर आपके पास इस तरीके का बॉक्स आ जाएगा। यहाँ पर हमने कोई भी कॉलम को सेलेक्ट नहीं किया है, इसीलिए यहाँ पे ऑप्शन ऐसा आ रहा है। इसके लिए सबसे पहले हमें किसी भी कॉलम या रो को सेलेक्ट करना है, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। हमने सी कॉलम को सेलेक्ट किया, फिर डेटा पे गए और सॉर्ट पे क्लिक कर दिया। करंट सिलेक्शन पे हमने क्लिक किया, यहाँ पे ऑर्डर दिया हुआ है असेंडिंग और डिसेंडिंग। आपको जिस ऑर्डर में भी रखना है उस ऑर्डर को आप सेलेक्ट कर लें, फिर ओके पे क्लिक कर दें। हमने हमने डिसेंडिंग ऑर्डर को सेलेक्ट किया था तो आप देख सकते हैं जो नंबर है वो घटते हुए क्रम में यहाँ पे दिखाई दे रहे हैं।
तो इस प्रकार से आप सॉर्ट असेंडिंग और सॉर्ट डिसेंडिंग की मदद से नंबर को आप उसको घटते या बढ़ते क्रम में रख सकते हैं। अगला ऑप्शन चार्ट का है। इसके द्वारा आप अपने एक्सेल के डेटा को ग्राफ के व्यू में देख सकते हैं। आइए अब वीडियो को देखकर सीखते हैं कि इसका उपयोग कैसे करते हैं। आइए वीडियो को देखकर चार्ट विकल्प के बारे में सीखते हैं। जैसे कि आप देख सकते हैं, यहाँ पे हमने पहले से कुछ डेटा को टाइप किया है। अगर इसे हमें ग्राफिक के रूप में देखना है तो इसके लिए हम चार्ट विकल्प का उपयोग करेंगे। इसके लिए आप दो तरीके से चार्ट ऑप्शन का उपयोग कर सकते हैं। एक इंसर्ट मेन्यू पे जाके चार्ट विकल्प को सिलेक्ट कर लें। आप यहाँ से भी चार्ट को इंसर्ट कर सकते हैं। दूसरे तरीके से आप स्टैंडर्ड टूल बार के यहाँ पे ऑप्शन जो आपको दिखाया जा रहा है, यहाँ पे क्लिक करेंगे तो आपके पास जो चार्ट के विकल्प है, जो चार्ट विजार्ड है, वो यहाँ से ओपन हो जाएगा। सबसे पहला ऑप्शन यहाँ पे चार्ट टाइप है। आपको जिस तरीके के भी आपको चार्ट ऑप्शन चाहिए, वो यहाँ पे अलग अलग टाइप के दिए हुए हैं। आप उन ऑप्शन को यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हैं। फिर यहाँ पे डेटा रेंज है। जिन जिन डेटा को आपको चार्ट के रूप में दिखाना है, उनको आप यहाँ पे सेलेक्ट कर लेंगे। जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है, हमने यहाँ पे तीन कॉलम को सेलेक्ट किया। जैसे कि आप वीडियो में देखते हैं, हमने यहाँ पे सेलेक्ट किया, चार कॉलम को हमने यहाँ पे सेलेक्ट किया। फिर यहाँ पर अगला ऑप्शन है data series in row, data series in column. आपको जो भी चार्ट आएगा उसको किस व्यू में आपको दिखाना है, उसको रो वाइज में दिखाना है, कॉलम वाइज में, आप इन दोनों में से किसी ऑप्शन को सेलेक्ट कर लेंगे, जैसे कि वीडियो में दिखाया जा रहा है। फिर नेक्स्ट पे क्लिक करें, यहाँ पे डेटा सीरीज है, जो यहाँ पे आपके जो डेटा आपके था quantity, grand total, maximum value, आपको इनको किस एक्सिस पे रखना है, एक्स एक्सिस में रखना है या वाई एक्सिस में रखना है, तो आप यहाँ से चेंज कर सकते हैं। इनके ऑर्डर को भी आप अरेंज कर सकते हैं, इनमें से किसको सबसे पहले रखना है, यहाँ पे दो बटन दिए हुए हैं इस। फिर आगे नेक्स्ट पे क्लिक कर दें। अगर आप इसके बारे में कुछ लिखना चाहते हैं, अगर कोई टाइटल देना चाहते हैं तो आप यहाँ से टाइटल दे सकते हैं, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। हमने प्रोडक्ट डिटेल यहाँ पे टाइप किया, आप चाहें जिसके बारे में भी आप चार्ट बना रहे हैं आप उसका डिटेल यहाँ पे टाइप कर सकते हैं, उसके बारे में लिख सकते हैं। जो इसके एक्सिस है, अगर आप इसके एक्स एक्सिस में कुछ लिखना चाहते हैं या वाई एक्सिस में कुछ टाइप करना चाहते हैं, कुछ किसी सिंबल से या किसी आपको लेटर से डिनोट करना है तो आप यहाँ पे लिख सकते हैं। फिर इसके बाद फिनिश पे क्लिक कर दें। जैसे ही आप फिनिश पे क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे जितने डेटा को भी आपने सेलेक्ट किया था उसको यहाँ पे चार्ट के रूप पे यहाँ पे दिखाई देगा। आप वीडियो में देख सकते हैं। इस प्रकार से यहाँ पे आप देख सकते हैं हमने तीन अलग अलग कॉलम को सेलेक्ट किया था, क्वांटिटी टू, ग्रांड टोटल और मैक्स। इन तीनों को अलग अलग कॉलम के अंदर इनका एक अलग से बार बन के आया है, इनको अलग अलग कलर में दिखाया गया है। जो इनकी वैल्यू है, इनकी वैल्यू को यहाँ पे दिखाया गया है, जैसे कि आपको वीडियो में देख सकते हैं। तो इस प्रकार से आप चार्ट विकल्प का उपयोग कर सकते हैं। शो डायरेक्शन के द्वारा आप ड्राइंग टूल बार को शो कर सकते हैं और हाइड कर सकते हैं। आइए वीडियो को देखकर सीखते हैं कि शो डायरेक्शन का उपयोग कैसे करते हैं।
आइए वीडियो को देखकर सीखते हैं शो डायरेक्शन का उपयोग क्यों करते हैं। सबसे पहले अपने पॉइंटर को स्टैंडर्ड टूल बार के शो ऑप्शन पे लेकर आए, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया गया, हमने वहां पे क्लिक किया। शो डायरेक्शन की मदद से आप जो भी आपका टूल बार है वो हाइड हो जाएगा, जैसे कि वीडियो में दिखाया जा रहा है। हमने वहां पे क्लिक किया, जो नीचे आप देख सकते हैं पेज के साइड पे जो ड्राइंग बार है वो हाइड हो जाता है जैसे हम शो टूल बार पे क्लिक करते हैं। हमने अपने पॉइंटर को फिर से स्टैंडर्ड टूल बार के शो ऑप्शन पे ले गए, वहां पे क्लिक किया तो आप देख सकते हैं नीचे जो ड्राइंग बार है वो हाइड हो गया है। फिर से क्लिक किया, ड्राइंग बार वापस आ गया। आप नीचे भी देख सकते हैं वीडियो में, यहाँ पे भी ड्राइंग बार हाइड हो गया है। इसको वापस लाने के लिए हम इस पर क्लिक करेंगे। जैसे इस पर क्लिक करेंगे तो आप देख सकते हैं ड्राइंग बार नीचे फिर से वापस आ गया। तो इस प्रकार से आप शो डायरेक्शन का उपयोग कर सकते हैं।
अगला विकल्प फाइंड एंड रिप्लेस का है। इसका भी उपयोग जैसे कि जानते हैं कि आप अपने डॉक्यूमेंट में कुछ ढूंढना हो या उसे बदलना हो तो आप फाइंड एंड रिप्लेस का उपयोग करेंगे। आइए वीडियो को देखकर फाइंड एंड रिप्लेस के बारे में सीखते हैं। जैसे कि आप वीडियो में देख सकते हैं, यहाँ पे हमने कुछ डेटा को टाइप किया हुआ है। हमें इनमें से कुछ डेटा को या कुछ नंबर्स को फाइंड करना है, तो इसके लिए हम एडिट मेन्यू पे क्लिक करेंगे, फाइंड एंड रिप्लेस ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। आप फाइंड एंड रिप्लेस दो तरीके से कर सकते हैं, एक एडिट मेन्यू पे जैसे अभी आपको दिखाया गया, दूसरा तरीका आप स्टैंडर्ड टूल बार के जो ये शॉर्टकट ऑप्शन है, जैसे कि आप वीडियो में देख सकते हैं, इस आइकन पे क्लिक करेंगे तो इस तरीके का बॉक्स आ जाएगा। आप जिस नंबर को भी फाइंड करना चाहते हैं वो फाइंड वाले ऑप्शन सर्च फॉर में क्लिक करें और फाइंड पे क्लिक कर दें। तो आप देखेंगे जैसे ही हमने फाइंड पे क्लिक किया, हमने 170 टाइप किया था, यहाँ पे 178 हाईलाइट हो गया, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। अगर इसको आप किसी दूसरे नंबर के साथ रिप्लेस करना चाहते हैं, रिप्लेस विद में जो बॉक्स है वहां पे टाइप करें कोई सा भी नंबर, हमने 108 टाइप किया, फिर रिप्लेस पे क्लिक किया तो आप देख सकते हैं जो नंबर पहले 178 था वो 108 के साथ रिप्लेस हो गया। तो इस प्रकार से आप फाइंड एंड रिप्लेस की मदद से किसी भी नंबर को फाइंड कर सकते हैं और उसे किसी दूसरे नंबर के साथ रिप्लेस कर सकते हैं, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया गया। इस प्रकार से आप फाइंड एंड रिप्लेस का उपयोग कर सकते हैं।
वैसे ही नेविगेटर का आप उपयोग करेंगे। इसके द्वारा आप अपने स्प्रेडशीट के बारे में जानकारी ले सकते हैं कि कितने पिक्चर और ऑब्जेक्ट है। आइए अब वीडियो को देखकर सीखते हैं नेविगेटर का उपयोग क्यों और कैसे करते हैं।
आइए वीडियो को देखकर नेविगेटर विकल्प का उपयोग करना सीखते हैं। आप नेविगेटर विकल्प का उपयोग दो तरीकों से कर सकते हैं। एक तो आप व्यू मेन्यू के व्यू मेन्यू पे क्लिक करेंगे, वहाँ पे नेविगेटर है, वहाँ पे सेलेक्ट करके नेविगेटर का उपयोग कर सकते हैं, या शॉर्टकट कमांड F5 का उपयोग करके, या फिर आप जो शॉर्टकट जो स्टैंडर्ड टूल बार के अंदर शॉर्टकट है आइकन बना हुआ नेविगेटर का, वहाँ पे क्लिक करके आप नेविगेटर का उपयोग कर सकते हैं। जैसे उस पर क्लिक करेंगे तो इस तरीके के पास बॉक्स आ जाएगा, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। यहाँ पर आप देख सकते हैं अलग अलग ऑप्शन है। यहाँ पे पहला ऑप्शन सीट्स का दिया हुआ है, आपके पास जितने भी करंट सीट है वो आपको सीट यहाँ पे दिखाई देगी दिखाई देंगी, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। और जो भी आपने सीट पे काम किया है, जैसे कि अगर टेबल है या चार्ट है, वो यहाँ पे शो करेगा, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। यहाँ पे रेंज नेम है, ग्राफिक्स, ड्राइंग ऑब्जेक्ट्स। अगर इन चीज़ों का अगर आप इंसर्ट करेंगे तो आपको ये चीज़ें यहाँ पे दिखाई देगी, जैसे कि वीडियो में दिखाया जा रहा है आपको। यहाँ पे कोई भी ग्राफिक्स नहीं है, इसलिए कोई ग्राफिक्स शो नहीं हो रहा है। अगर इन ऑप्शंस को आप हाइड करना चाहते हैं, यहाँ पे क्लिक करेंगे राइट के बटन पे तो वो ऑप्शन हाइड हो जाएगा। वापस क्लिक करेंगे वो ऑप्शन आ जाएगा। अगर आपको सिर्फ ग्राफिक्स पे देखना है तो यहाँ पे क्लिक करेंगे ग्राफिक्स, ये इनमें से जैसे सीट का ऑप्शन इसको सेलेक्ट किया और इस पर क्लिक करेंगे तो सिर्फ सीट का ऑप्शन हाईलाइट होगा, जैसे आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। हमारे पास तीन सीट है तो आपको तीन सीट दिखाई दे रहे हैं। अगर इन सभी ऑप्शंस को हाइड करना है तो आप यहाँ पे क्लिक करके हाइड कर सकते हैं, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। यहाँ पे दिखाया जा रहा है कौन सी सीट एक्टिव है। अगर आपको यहाँ पे सेल मूव करना है, जैसे आपको वीडियो में दिखा दिखाया जा रहा है, जो कॉलम और रो सेलेक्ट है, अगर इस पर क्लिक करेंगे तो जो बाय डिफॉल्ट पहले से सेलेक्ट है ऑटोमेटिक आपका कर्सर वहीं पे आ जाएगा, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। यहाँ से आप जो सेल है सेल को मूव सेल को मूव कर सकते हैं। यहाँ पे आप अगर जो भी यहाँ पे सेल सेलेक्ट करेंगे, रो सेलेक्ट करेंगे, आप उस रो पे जा सकते हैं या उस सेल को आप सेलेक्ट कर सकते हैं। जैसे हमने यहाँ पे कॉलम में ए और रो में टू को टाइप किया, तो आप यहाँ से इसको चेंज कर सकते हैं। ये ऑप्शन लिंक का है, हाइपर लिंक का। यहाँ पे हमने हाइपर लिंक को इंसर्ट किया हुआ है, इसीलिए यहाँ पे बाय डिफॉल्ट हाइपर लिंक पे क्लिक था यहाँ पे, जैसे आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। आप उसे चेंज कर सकते हैं यहाँ से, या उस हाइपर लिंक को आप देख सकते हैं।
इस प्रकार से आप नेविगेटर की मदद से जो भी ग्राफिक्स या ऑब्जेक्ट्स हैं या जो भी हाइपरलिंक को आपने इंसर्ट किया है या चार्ट इंसर्ट किया है, उनको आप देख सकते हैं।
अब आप सभी एक नए कॉलम में मिनिमम टाइप करें और फिर हर एक रो की मिनिमम वैल्यू को निकाल कर दिखाएँ।
आइए वीडियो को देखकर मिनिमम फार्मूला का उपयोग करना सीखते हैं। जिस सेल में भी आप मिनिमम वैल्यू को निकालना चाहते हैं, वहाँ पे मिनिमम टाइप कर लें। उसके नीचे आप देख सकते हैं मिनिमम के लिए आपको एम आई एन का फॉर्मूला यूज करना है। कोई भी फॉर्मूला लगाने से पहले आपको इक्वल टू टाइप करना है, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। हमने यहाँ पे इक्वल टू टाइप किया, एम आई एन टाइप किया, फिर ब्रैकेट को स्टार्ट किया। जहाँ पे भी नंबर है उन नंबर को हमने सेलेक्ट कर लिया। सेलेक्ट करने के बाद ब्रैकेट को क्लोज करना है। क्लोज करने के बाद आपको एंटर प्रेस कर देना है। जैसे आप एंटर प्रेस करेंगे, उस रो में या कॉलम में जिसे आपने सेलेक्ट किया है उसमें जो सबसे कम संख्या होगी उसको यहाँ पे रिजल्ट में आ जाएगा, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। इसी प्रकार से बाकी नंबर्स को निकालने के लिए आप वहाँ पे क्लिक करें और राइट साइड से जो बटन है नीचे की साइड ड्रैग कर लें, तो सारी रो की यहाँ पे मिनिमम वैल्यू आ जाएगी, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। तो इस प्रकार से आप मिनिमम फार्मूला का उपयोग कर सकते हैं।
अगर आपको नंबर के फॉर्मेट को चेंज करना हो तो आप नंबर फॉर्मेट की मदद से अपने नंबर के फॉर्मेट को चेंज कर सकते हैं। इनको आप शॉर्टकट कमांड के द्वारा भी चेंज कर सकते हैं। आइए अब वीडियो को देखकर सीखते हैं नंबर के फॉर्मेट को कैसे चेंज करते हैं।
आइए वीडियो को देख के नंबर के फॉर्मेट को चेंज करना सीखते हैं। जैसा कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है, हमने यहाँ पे टू टाइप किया। अब हम इसके नंबर के फॉर्मेट को चेंज करना चाहते हैं। फॉर्मेटिंग टूलबार में आप देख सकते हैं यहाँ पे अलग अलग ऑप्शन है। पहला ऑप्शन हमने डॉलर पे क्लिक किया तो ये डॉलर सिंबल में आ गया। फिर हमने परसेंटेज पे क्लिक किया तो आप देखते हो जो दो नंबर है वो परसेंटेज में आ गया, टू हंड्रेड यहाँ पे आ गया। फिर हमने इस वाले ऑप्शन पे सेलेक्ट किया, जो भी हमने यहाँ पे परसेंटेज था वो पहले जैसे रिटर्न जो स्टार्टिंग में हमने लिखा था वैसे आ गया, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। अगर आपको डेसिमल में चाहिए पॉइंट के बाद अगर कुछ आप नंबर लाना चाहते हैं तो इस पर क्लिक करेंगे तो ये इस पॉइंट पर आ जाएगा। फिर अगर पॉइंट्स को हटाना चाहते हैं तो इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ से पॉइंट्स हट जाएगा, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। इसी प्रकार से हमने एक और नंबर को टाइप किया, यहाँ पे आप देख सकते हैं हमने यहाँ पे हंड्रेड लिखा, यहाँ पे हमने हंड्रेड पॉइंट फाइव लिखा। अगर मैं इस पॉइंट पे क्लिक करूँगा तो जो भी है इसे पॉइंट को हटा के इसको वन में काउंट कर लेगा, यहाँ पे वन जीरो वन लिखा हुआ आ गया। अगर इस पर क्लिक करूँगा तो ये फिर से पॉइंट में आ जाएगा, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है।
अगर इसको यूरो में कन्वर्ट करना है, डॉलर में कन्वर्ट करना है तो यहाँ पे डॉलर साइन हमने लगाया, फिर इस वाले पे क्लिक किया तो डॉलर साइन को हटा दिया। अगर परसेंटेज में चाहिए तो आप परसेंटेज वाले पे क्लिक करेंगे तो इसका जो भी टोटल परसेंटेज होगा वो निकाल के यहाँ पे रिजल्ट आ जाएगा। तो इस प्रकार से आप नंबर के फॉर्मेट को चेंज कर सकते हैं।
क्योंकि आज की क्लास यहीं पर समाप्त होती है, आप सभी अपने स्प्रेडशीट की फ़ाइल को क्लोज करें और अपने कंप्यूटर को शट डाउन करें। आज की क्लास में आपने स्टैंडर्ड टूल बार और फॉर्मेटिंग टूल बार के ऑप्शंस को सीखा। आपने स्टैंडर्ड टूल बार में new, open, save, data source इत्यादि के बारे में सीखा था।